हाँ जी यह बात आपने बिल्कुल से ही सुनी है कि बाई दो हजार चौबएस से नीट के थू एम्वी बीएस आयाइटी में भी मिलेगा और सबसे पहला आयाइटी चुना गया है आयाइटी खड़तपुर उसके बाद बाते करी जा रही है कि आयाइटी कानपुर में भी धीर दीरे दीरे लॉंच होगा बॉंबे में भी लॉंच होगा लेकिन लोग बता रहे हैं कि आयाइटी कानपुर में दो हजार चौबएस से एम्वी बीएस शुरू होने वाला है ठीक है उसकी 100 सीटे प्रस्ताविद भी की गई है लेकिन आयाइटी खड़तपुर को ही क्यों च करेंगे मेरे बच्चे तो उससे आपको क्या डिफरेंस देखने को मिलेगा सबसे पहली एक बात समझे आपने कभी भी देखा होगा इंडिया में और युए से में डिफरेंस यह होता है या बागी कंट्री में बात करूँगी जो हेल्थ केर में बहुत जादा आगे है इंडिया आज भी कही ना कहीं डिग्रेड करता है तो नैशनल एजुकेशन पॉलिसी ने यह कहा कि भाई क्यों ना हम एक साथ भाई मेडिकल और इंजीनेरिंग के स्टुएंट का एक ऐसा हम औरा क्रियेट करें जहां पे स्टुएंट क्या कर सके बस से बस नॉलेज ले सके अपनी हेल्थ केर सेंटर्स में और जहां पे मेडिकल स्टुएंट को आप किस चीज के बारे में आप इंजीनेरिंग मेडिकल इंजीनेरिंग के बारे में भी डीटेल में समझा सके तो चलिए हम बात करते हैं मेरे बच्चों कि यार आइटी खड़कपुर में अगर MBBS स्ट सबसे पहले पूरे डीटेल में सको समझते हों चलिए कि 2024 से आइटी खड़कपुर में MBBS स्टार्ट होने वाला है अब अगर मैं आपसे बात करूं मैं आपसे जैसे पूछा कि यार आइटी वाई आइटी ठीक है तो समझना आइटी को क्यों चुना जा रहा है MBBS के लिए के अलावा लेकिन आइटी में अल्रीटी स्टैब्लिज्ट हैं तो हमें वहां पर सिर्फ एक विंग शुरू करने मेडिकल नहीं तो समझ ना यह चीछ कहां से शुरू हुई मैं इसको एकदाम अपन स्टार्टिंग में चलते हैं नैशनल एडूकेशन पॉलिसी ठीक है उनक अब समझना समझना IAT खळगपूर ही क्यों लोग ने यह नहीं बताए कि IAT खळगपूर में शुरू हने वाला है 2024 से लिघे कहले से चल रही ही तो आई यह IAT खळगपूर का इतिया समझते हैं पर आपको बड़ा मजा आने होगा why IIT खणपूर IIT खणपूर को ही क्यों चुना गया है सबसे पहली बात है मेरे बच्चे कि अगर आप देखिंगे IIT खणपूर में ठीक है समझ ना अभी academic courses कौन कौन से चल रहे है already medical से related academic courses कौन कौन से चल रहे है तो मेरे बच्चे यहाँ पर BSC के बाद MSC PhD program integrated program है in medical physics बहुत सारे लोगों को तो ये बात पता ही नहीं होगी कि यार IIT खणपूर में मैं बताँगा किस college में चल रहे हैं IIT खणपूर के MSC PhD program in medical physics यह already course चल रहा है ठीक है दूसरा MSC PhD program in molecular medical biology molecular medical biology में already MSC PhD program IIT खणपूर में चल रहा है इसके अलावा MSC PhD in nuclear physics या nuclear medicine nuclear medicine में already क्या चल रहा है MSC PhD का आप integrated program कर सकते हैं इसके अलावा समझेगा मेरे बच्चों अगर मैं आगे बढ़ू academic courses और कौन-कौन से Mtech Mtech तो बच्चों ने obviously engineering के बच्चे करते हैं लेकि medical imaging and image analysis में already यहां पर क्या चल रहा है Mtech चल रहा है IIT खड़कपुर काफी advanced IITs में से एक है इसके अलावा जब आप MBBS कर लेते हैं ये बात बहुत कम लोगों को पता होगी तो यहां पर three year का master program कर चलाया जाता in medical science and technology क्या बटा मेरे बच्चे master's program in medical science and technology जिसे MMST कहते हैं ये तीन साल का होता six semester में होता है six semester में होता है और ये IIT खड़कपुर में after MBBS ये program चलाया जा रहा है ठीके जहां लोगों को जो MBBS doctors होते हैं उन्हें technology की क्या दी जाती है मेरे बच्चों सीख दी जाती है already medical की line में IIT खड़कपुर काफी जादा आगे है that's why IIT खड़कपुर को पहला IIT select किया गया है जो MBBS कराएगा और इसके लिए 2024 से 100 seats रखी गई है 100 seats रखी गई है जिसके लिए आपको IIT का paper देने की जड़रत नहीं है ये seats आपको need के थू ही मिलेंगी national entrance come eligibility test के थू ही आपको मिलेंगी लेकिन जो बच्चे जैसे आज AIMS का नाम बहुत ज़्यादा famous है मेरे बच्चे FMC का नाम बहुत ज़्यादा famous है जिपमर का नाम बहुत ज़्यादा famous है आने वाले time में जो बच्चा IIT से IIT से क्या करेगा MBBS करेगा ये बात मानके चलिए वो medicine के अलावा technology में भी बहुत ज़्यादा ख्याती प्राप्त कर पाएगा अब logic समझते हैं डीटेल में जाते हैं कि यार IIT खड़कपूर के किस college से डीटेल में समझना इस चीज़ को इन IIT खड़कपूर आप देखेंगे IIT खड़कपूर में बीसी राइ टेक्नलोजी फॉस्पिटल ऑल्रेडी इस्टैबलिश है जहां पर मेरे बच्चे क्या होता है यह जो MSC PhD प्रोग्राम MSC PhD in Molecular Medicine यह जो तीन साल का Master's प्रोग्राम कर रहा है Medical Science and Technology में अल्रेड़ी यहां पर प्रैक्टिस करते हैं तो यहां पर आप देखेंगे कि बीसी राइट टेक्नलोजी फॉस्पिटल ऑल्रेडी इस्टैबलिश्ट तो इसको शुरू करने में MBBS को शुरू करने में अपने कॉलेज में इसके लावा मैं और बात करता हूं टार्गेट है नीड़ दो हजार चौपिस मेरे बच्चे सीट्स आपकी अंड़ेट रखी गई हैं आप देख सकते हैं कि भाई इससे क्या फायदा होगा MBBS की सीट्स भी इंक्रीज हो जाएंगी MBBS की सीट्स भी इंक्रीज हो जाएंगी इंडिया में ठीक है धीरे धीरा आईट कानपूर को भी लाने का चल रहा है और मैंने आप से क्या कहा सर यह जो और सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब को चुना गया है कि आप सबसे पहले MBBS की तयारी स्टार्ट कर्वाएं मेरे बच्चे तो आज से ही कमर कस लीजे क्योंकि 2024 में आप लोगों को IIT में MBBS करने का मौका मिल रहा है और वो सबसे पहला अब बैच होगा जो मेरे बच्चे क्या करेगा MBBS की तैयरी करेगा IIT से ठीक है आपको और भी अगर कोई क्वैरी हो तो डॉक्टर ABC के संग जुड सकते हैं क्योंकि यहां हर चीज को आपको डीटेल में समझाया जाता है और अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो आज ही चैनल को सबस्क्राइब करें मेरे बच्चे इससे आपको मेडिकल की मैंने आपसे जैसे ही क्या कहा कि डॉक्टर ABC चैनल में इंडिया के टॉप मोस्ट डॉक्टर्स जो की कहां से हैं एम से हैं FMC से हैं ठीक MAMC से पढ़े हुए हैं पोस्टेट है वहाँ पर वो आपको गाइड करेंगे ठूआउट यॉर मेडिकल जर्नी ठीक है बहुत जल्ले हाँ पर और ही सेशन शुरू हो जाएंगे और आपको बेस से बेस कॉलिटी एजुकेशन प्रोइड करने की कोश की जाएगी तो थैंक्यों सो मच पर वाचिंग सब्सक्राइब ना